कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। अगर इन दो पंक्तियों को किसी के जीवन से जोड़ना हो तो सूर्यकुमार यादव के जीवन से आसानी से जोड़ा जा सकता है। शनिवार 21 फरवरी का दिन सूर्यकुमार यादव के लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर आया, जिसका शायद वो इंतजार कई सालों से कर रहे थे। इंग्लैंड के खिलाफ टी-20 सीरीज के लिए शनिवार को टीम इंडिया का ऐलान किया गया और मुंबई के इस धाकड़ बल्लेबाज को टीम में जगह आखिरकार मिल ही गई। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं वन इंडिया में। सूर्यकुमार यादव पहली बार टीम इंडिया के किसी फॉर्मेट में शामिल हुए हैं। लगातार शानदार प्रदर्शन कर रहे सूर्यकुमार यादव को पिछले साल ऑस्ट्रेलिया दौरे पर जाने वाली टीम में भी शामिल होने की पूरी संभावना थी। सचिन तेंदुलकर से लेकर तमाम क्रिकेटरों ने सूर्यकुमार यादव के अभी तक टीम इंडिया में सिलेक्ट न होने पर सवाल खड़े किए थे। दोस्तों और परिवार में सूर्या के नाम से मशहूर सूर्यकुमार यादव वैसे तो करीब 15 साल से फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेल रहे हैं, लेकिन 30 साल की उम्र में पहली बार टीम इंडिया में सिलेक्ट होकर उन्होंने इतिहास रच दिया है। इस वीडियो में हम सूर्यकुमार यादव से जुड़ी तमाम बातें आपको बताएंगे, उनके परिवार के बारे में, उनके करियर के बारे में और उनकी अर्धांगिनी के भी बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। सूर्यकुमार यादव का परिवार बनारस का मूल निवासी है। पिता अशोक यादव का पूरा परिवार अब भी सैदपुर, अब गाजीपुर के हथौड़ा गांव में रहता है। पिता Ashok Kumar Yadav की मुंबई में नौकरी के कारण सूर्यकुमार यादव की एजुकेशन मुंबई में ही हुई। सूर्यकुमार यादव के पिता अशोक यादव मुंबई में ही भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में इंजीनियर हैं। दादा श्री विक्रमा सिंह यादव सीआरपीएफ में इंस्पेक्टर रहे और 1991 में राष्ट्रपति पुलिस मेडल से भी सम्मानित हुए थे। सूर्यकुमार यादव ने मुंबई के ही परमाणु ऊर्जा केंद्रीय विद्यालय से शुरुआती पढ़ाई की। Pillai college of arts commerce and science Mumbai से बीकॉम किया। सूर्या की शुरुआती कोच उनके चाचा विनोद यादव रहे। बाद में चंद्रकांत पंडित और एच एस कामत से उन्होंने कोचिंग ली। सूर्या ने 2016 में अपनी फ्रेंड और डांस कोच देवीशा शेट्टी से शादी की। 2012 में सूर्यकुमार यादव की मुलाकात पहली बार अपनी देवीशा से R A Podar college of commerce and economics Mumbai में हुई थी। देवीशा सूर्यकुमार यादव की बल्लेबाजी से काफी प्रभावित थी, जबकि सूर्यकुमार देवीशा के डांस से प्रभावित थे। परिवार में पिता अशोक और मां सपना के अलावा बहन दीनल भी है। सूर्या इस समय भारत पेट्रोलियम में मैनेजर हैं। सूर्यकुमार 2013 में अंडर 23 टीम में बतौर कप्तान शामिल हुए और इमर्जिंग एशिया कप भारत की झोली में डाला था। 2011-12 के रणजी सीजन में उड़ीसा के खिलाफ दोहरा शतक लगाया। साल 2010-11 के सत्र में अंडर 22 में 1000 से अधिक रन बनाए और एम ए चिदम्बरम ट्रॉफी जीती। साल 2011-12 में रणजी ट्रॉफी के सत्र में सर्वाधिक सात सौ चौवन रन बनाए थे। ग्यारह बारह के रणजी सीजन में ही उनका सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन भी था। इसी के बाद IPL में वो शामिल हुए। IPL में पहली बार 2011 में वो मुंबई इंडियंस का हिस्सा बने थे। बीच में कोलकाता नाइट राइडर्स के साथ भी वो रहे। सूर्यकुमार यादव ने पिछले सीजन में शानदार बल्लेबाजी करते हुए 16 मैचों में 480 रन बनाए थे। इसकी बदौलत मुंबई इंडियंस की टीम रिकॉर्ड पांचवी बार IPL खिताब अपने नाम करने में सफल रही थी। सूर्यकुमार यादव के बहुत पहले ही टीम इंडिया में शामिल हो जाने की बातें चल रही थी, लेकिन देर से ही सही सूर्यकुमार यादव को आखिरकार टीम इंडिया में जगह मिल ही गई। अब फैंस उम्मीद यही कर रहे हैं कि जो उन्होंने मुंबई और मुंबई इंडियंस के लिए अब तक किया है, वही कारनामा वो टीम इंडिया के लिए भी दोहराएं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।